जेल में बंद पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री Imran Khan और पूर्व विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है। एक ताज़ा मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोनों दिग्गज नेताओं को हाई प्रोफाइल कैदी होने के बावजूद जेल के अंदर मजदूरी करनी होगी। एक स्पेशल कोर्ट ने दोनों नेताओं को सिफर मामले में दोषी ठहराते हुए 10 साल जेल की सज़ा सुनाई है। Imran Khan को सेना फांसी पर भी चढ़ा सकती है, चौंकिए मत, क्योंकि पाकिस्तानी सेना इतिहास में ऐसा कर चुकी है। पाकिस्तानी सेना को चुनौती देने वाले नेता के लिए ज़्यादा दिन जिंदा रहना मुश्किल होता है। पाकिस्तान में आर्मी एक्ट की धारा उनसठ में दोषी पाए गए व्यक्ति को मौत की सज़ा सुनाई जा सकती है। इमरान अगर आर्मी एक्ट में दोषी पाए गए तो उन्हें फांसी की सज़ा हो सकती है। बहरहाल, पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री Imran Khan और उनकी पार्टी के नेता शाह महमूद कुरैशी वीआईपी कैदी होने के बाद भी जेल में श्रम करेंगे। कई मामलों में सज़ा पा चुके दोनों नेताओं को जेल मैनुअल के मुताबिक श्रम करने के लिए कहा गया है। हालांकि इमरान को जेल की फैक्ट्री, किचन, हॉस्पिटल या गार्डन में नहीं रखा जाएगा, लेकिन उन्हें जेल में प्रशासन या प्रबंधन के काम दिए जा सकते हैं। Imran Khan और शाह महमूद कुरैशी रावलपिंडी की अडियाला जेल में बंद है। गौरतलब है कि अप्रैल 2022 में Imran Khan की सरकार को अविश्वास मत लाकर बेदखल कर दिया गया था। Imran Khan के सत्ता से बाहर होने के बाद से उनके खिलाफ अब तक डेढ़ सौ से ज़्यादा मामले दर्ज हो चुके हैं। द एक्सप्रेस ट्रिब्यून अखबार की खबर के अनुसार इकहत्तर वर्षीय खान और सड़सठ वर्षीय कुरैशी को हाई प्रोफाइल कैदियों के तौर पर अलग-अलग रखा जा रहा है, क्योंकि उनमें से एक पूर्व प्रधानमंत्री जबकि दूसरे विदेश मंत्री रह चुके हैं। खान अपनी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी के संस्थापक अध्यक्ष है, जबकि कुरैशी पार्टी के उपाध्यक्ष है। इसमें कहा गया है कि दोनों नेता एक बेहतर श्रेणी की जेल में कैदियों को दी जाने वाली उन सुविधाओं का लाभ उठा रहे हैं जो उन्हें दोषी ठहराए जाने से पहले मिलती थी।